अगर आप धर्म नगरी अयुद्ध्या आ रहे हैं और प्रभुराम का दर्सन पूजन करना चाहते हैं तो यहाँ ख़बर आपके लिए सबसे महत्य पूर्ण है प्रभुराम की नगरी सज रही है अयुद्ध्या की भविता लोट रही है राम मंदिर में 500 वर्स के लंबे संगहर्स के बाद प्रभुराम विराजमान हो गए है 22 जनवरी की वाहतारिक जब गर्भग्रह में देश के प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी प्राण पतेष्ठा का अनुष्ठान कर राम लला की मुर्ते इस्थापित करेंगे इस पूरे कारिक्रम के लिए पूरे देश के राम भग्त में अलग ही उस्था देखने को मिला है आयोध्या में भाब मंदिर का निर्माण भी पूरा कर लिया गया है इसे बीच राम मंदिर से जुड़ी एक बड़ी ख़वर सामने निकल कर आई है राम भग्त दो दिन तक आस्थाई मंदिर में विराजमान राम लला के दर्शन नहीं कर पाएंगे प्राणपतिष्ठा के मद्दे नजर बीस और एक्केस जनवरी को राम मंदिर का पट बंद रहेगा इस बात की जानकारी राम मंदिर के ट्रेश्ट के महासच्यू चंपत राय ने दी है हाला कि आपको बताते चलें 22 जनवरी को प्रभुराम जब भब महल में विराजमान हो जाएंगे तो 23 जनवरी से राम भाक्त दर्शन पूजन कर सकेंगे